Hi everyone and welcome back to JK Exam Cracker. So guys, I hope आप सब लोग सही होंगे और अच्छे से अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे होंगे। गाइस, कल आप लोगों का jkas का एग्ज़ाम हुआ था जिसमें आपका दो पेपर आते हैं। आप सब लोगों को पता होगा जो जो लोग इस एग्ज़ाम में अपेयर हुए हैं, तो आप लोगों की आंसर की आउट हो चुकी हैं। I hope जो सी सेट के लेक्चर्स मैंने आपको लास्ट दस दिनों में डिलीवर किए थे उससे कुछ ना कुछ आपको फ़ायदा हुआ होगा। और आपका जो सी सेट का पार्ट था जिससे बहुत बच्चे बहुत डरते थे कि सर ये पार्ट बहुत टफ है, मे बी हम इस पार्ट को क्लियर ना कर पाएँ, उन सब लोगों का ये पार्ट क्लियर हो गया होगा। गाइस, आप लोग आंसर की देख सकते हैं, आपकी चार सीरीज़ थी और चारों सीरीज़ की आपकी आंसर की आ चुकी हैं। आप लोग इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, वहाँ से आंसर की डाउनलोड कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि आपका कितना जो है मार्क्स आए हैं और इसी मार्क्स पे हर एक बच्चे का जो है कट ऑफ डिसाइड करता है कि एग्जाम का कट ऑफ क्या बनेगा। देखा जाए तो कल जो एग्जाम का लेवल था बच्चों से ये सुन, यही सुनने को मिला है कि थोड़ा जो साइंस का पोर्शन था वो ज़्यादा पूछा गया था, एनवायरनमेंट का पार्ट ज़्यादा पूछा गया था। सो, अब ये जो कट ऑफ है आपका ये डिसाइड करेगा कि आप लोग जो प्री पार्ट है उसको क्लियर कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो। और जिनका प्री जिनको ऐसा लग रहा है कि सर हमारा जो प्री पार्ट है वो क्लियर हो जाएगा, आप लोग आगे फर्दर तैयारी करो अपने मेंस के लिए। I hope आप लोगों ने अभी तक जो जो आपके सब्जेक्ट हैं अपने मेंस में रखे हैं उनकी आप लोगों की तैयारी अच्छे से होगी होगी। सो, इसके साथ गाइस इस पर एक एग्जाम में एक चीज़ देखी गई थी कि जो आपका सी सेट का पार्ट था उस सी सेट के पार्ट में आपको 80 क्वेश्चन हमेशा रहते हैं, लेकिन इस बार आपका जो सी सेट का पार्ट था उसमें आपके क्वेश्चन 100 रहे थे और आपके हर क्वेश्चन के दो नंबर थे। आगे से पहले क्या रहता था कि जो बच्चे थे वो ज़्यादातर कोशिश करते थे कि हम thirty thirty five question attempt कर लें और हमारा जो एग्जाम है क्लियर हो जाएगा। लेकिन इस बार आपको वो 35 क्वेश्चन नहीं, आपको कम से कम भी 45 50 के अराउंड क्वेश्चन अटैम्प्ट करने थे और 50 के अराउंड 50 प्लस क्वेश्चन वही आए थे जो मैंने लास्ट का 10 क्लासेस में आप लोगों को पढ़ाए थे। रीजनिंग के क्वेश्चन थे आपके यहाँ पे 57 के अराउंड थोड़े आपके रीजनिंग के क्वेश्चन थे और उसमें से अगर जिस बच्चे ने भी क्लासेस सारी अटेंड की थी उसमें आपके इजिली 40 प्लस क्वेश्चन अटैम्प्ट हो ही गए होंगे। सो गाइस, आप जल्दी से आंसर की डाउनलोड करें और अपना रिजल्ट चेक करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपका क्या स्कोर बन के आ रहा है। Thank you guys and take care.